आज शाम की टॉप फाइव बुलेटिन में आपका स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं अंदलीब अख्तर। तो पहले डालते हैं नजर सुर्खियों पर और फिर खबरों को विस्तार से जानेंगे। Dubai में food delivery के लिए होगा अब रोबोट का इस्तेमाल। कल शुक्रवार को Ajman के फैक्ट्री में आग लगने से झुलसी 40 की 40 गाड़ियां। यूएई देश से 6 महीने से अधिक बाहर रहने वालों को मिली सहूलियत, फिर से कर सकते हैं आवेदन। Dubai में चल रहे Asia mixed team badminton championship में भारत सेमीफाइनल में पहुंचा। IIT Indore के छात्रों ने WGS 2023 में 2 करोड़ रुपए का जीता पुरस्कार। और अब खबरें विस्तार से। तो सबसे पहली खबर है Dubai से, जहां अब food delivery के लिए रोबोट का इस्तेमाल किया जाएगा। Dubai सिलिकॉन ओएसिस यानी कि DSO में पायलट चरण में सेड्रे विला के निवासियों के लिए 3 टेलाबोट्स लॉन्च किए जाएंगे। Telebot Cedar shopping centre launch point के 3 किलोमीटर के दायरे में डिलीवरी करेंगे ताकि 15 मिनट की फास्ट डिलीवरी हो सके। वैसे रोबोट डिलीवरी कराने में समय की भी बचत होगी और साथ ही प्रदूषण भी कम फैलेगा। बता दें कि डिलीवरी रोबोट विभिन्न तरह की सेंसर और उन्नत एल्गोरिथम से लैस है, जो छोटे बच्चों से सुरक्षित दूरी रखते हुए अपने आसपास का माहौल भी अंदाजा लगा सकता है। रास्तों में पड़ने वाली मुश्किलों से भी ये रोबोट अच्छे से निपट सकते हैं। साथ ही ये रोबोट आसपास के रेस्टोरेंट्स के सीडर विला के आवासीय पड़ोस में ऑर्डर ले जाएंगे और ग्राहकों को उनके दरवाजों पर जाकर होम डिलीवरी करेंगे। बढ़ते हैं दूसरी खबर की तरफ, जो Ajman से है। कल शुक्रवार को Ajman के तेल के फैक्ट्री में भीषण आग लग गई थी, जिसमें कुल 5 लोग बुरे तरीके से जख्मी हुए हैं। अब ताज़ी सूचना ये सामने आ रही है कि इस भीषण आग में पार्किंग में लगी 39 गाड़ियां जलकर राख हो गई हैं। कारखाने में आग लगने से आग की चपेट में आसपास के बिल्डिंग भी आ गए। जैसे ही आग लगी, फौरन बिना किसी देरी के रेस्क्यू टीम को भेजा गया। Dubai, शारजा और उम्मुल कुवैन के सहायता टीमों के साथ नागरिक सुरक्षा के अग्निशमकों ने द्वारा आग पर काबू पाया। Ajman पुलिस ने हादसे का वीडियो फोटो भी शेयर किया है, जिसमें धुएं के गुब्बार के बीच आग की लपटें तेज दिखाई दे रही हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अगले बुलेटिन की ओर, जहां अब यूएई से जो लोग 6 महीने से अधिक बाहर रह रहे हैं उन्हें नई सहूलियत दे दी गई है। ट्रैवल एजेंटों ने कहा है कि पिछले महीने सेवा शुरू होने के बाद उन्होंने कई परमिट के लिए आवेदन किया है। आमतौर पर यदि प्रवासी निवासी लगातार 180 दिनों से अधिक समय तक संयुक्त अरब अमीरात के बाहर रहते हैं तो उनका निवास वीजा ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है। बढ़ते हैं चौथी खबर की तरफ, मगर उससे पहले आप हमारे नए फेसबुक पेज गल्फ पीडिया को फॉलो कर लीजिए, क्योंकि इसमें आपको यूएई, सऊदी अरब और कुवैत के तमाम तरह के इंफॉर्मेशन दिए जा रहे हैं, जैसे वीजा, पासपोर्ट बनवाने के प्रोसेस, यहाँ नौकरियों की वैकेंसीज, रहने और खाने पीने का खर्च, कुल मिलाकर हर छोटी से छोटी जानकारी यहाँ आपको मिल जाएगी। साथ ही गल्फपीडिया का यूट्यूब चैनल भी है, जो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो चौथी खबर है Asia mix team badminton championship की, जहां भारत सेमीफाइनल में पहुंच गया है। जी हां, भारत हांगकांग को तीन दो से हराकर सेमीफाइनल में पहुंच गया है। इसके साथ ही कुल Dubai में आयोजित महाद्वीपीय टूर्नामेंट में भारत ने पहली बार एक पदक भी अपने नाम किया। हांगकांग के खिलाफ टाई के पहले दो मैच हराने के बाद भारत ने शानदार वापसी की है। ध्रुव कपिला और चिराग शेट्टी की पुरुष युगल जोड़ी और महिला एकल में पीवी सिंधु ने स्कोर बराबर करने के लिए दो मैच जीते। निर्णायक मुकाबले में ट्रीसा जॉली और गायत्री गोपीचंद ने महिला युगल में तसाउ एनजी और विंग युंग एनजी को इक्कीस तेरह और इक्कीस बारह से हराकर मुकाबला अपने नाम किया। और आज सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला चीन देश से होने वाला है। चलिए अब बढ़ते हैं आज की आखिरी बुलेटिन की तरफ, जो अबू धाबी से है, जहां भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि IIT Indore भारत के दो छात्रों ने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट यानी कि WGS में ग्लोबल बेस्ट एमजीओवी अवार्ड्स समारोह में गोल्ड मेडल और एक मिलियन दिरहम यानी कि करीब दो करोड़ रुपए अपने नाम किए हैं। नियति तोताला और नील कल्पेश कुमार पारिख को सोमवार तेरह फरवरी को मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फलाह अल सीसी ने सम्मानित किया। उन्होंने ब्लॉक बिल ऐप बनाया है। ब्लॉक बिल एक ब्लॉक चैन आधारित ऐप है जो अपने सभी यूजर्स के लेन देन के लिए डिजिटल रसीदें बनाता है। इसमें केमिकल से बने कागजों का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जिसे रसीद प्रिंट करने के लिए रिसाइकल भी नहीं किया जा सकता है। तो आज के बुलेटिन में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। हम लाते रहेंगे ऐसी ही तमाम जानकारियां। तब तक देखते रहिए UAE Khabar.